Hey guys, this is Monika Singh and welcome back to our channel. आज आपके लिए फिर से एक previous year question paper है असेसमेंट फॉर लर्निंग का। तो ये भी आपका 2018 टू 21 का हम देखेंगे, ठीक है। तो कैसे कैसे क्वेश्चंस रहे हैं इससे पहले आप जानते हैं, inclusive, creating an inclusive school और gender school and society, knowledge language and curriculum, इनके पेपर अपलोड किए गए हैं, ठीक है। तो अगर नहीं देखे हैं तो वो आप देख सकते हैं। और फिलहाल हम देखेंगे असेसमेंट फॉर लर्निंग का। तो 2021 का ये सबसे पहले पेपर है, जहां कोविड की वजह से जो टाइमिंग था वो कम कर दिया गया था और जो मार्क्स हैं वो भी। अच्छा, क्योंकि इसमें एक और चीज़ है कि अगर आप 19 और 18 का अगर क्वेश्चन पेपर देखते हैं तो वहाँ पर ये इकलौता ऐसा पेपर था जिसमें 80 मार्क्स का पेपर है ये, ठीक है, जिसमें 80 मार्क्स ये कैरी किए हुए था। लेकिन 20 और 21 में क्योंकि नंबर ऑफ क्वेश्चंस रिड्यूस किए गए, सिलेबस रिड्यूस किया गया, तो उसकी वजह से नंबर भी इसमें 40 रखे गए। जबकि अगर बाकी पेपर्स को आप देखेंगे तो बाकी किसी में ऐसा कुछ नहीं है। बाकी पहले भी 40 मार्क्स के थे और कोविड के टाइम पे भी 40 मार्क्स के ही थे, ठीक है। तो ये ध्यान रख के चलेंगे कि जब अगर इस बार पेपर होने हैं तो 3 घंटे का मानकर चल रहे हैं, तो अगर 19 के बेसिस पर हम माने तो ये पेपर हमारा 80 मार्क्स का होना चाहिए, ठीक है। तो देख लेते हैं पहले 21 का पेपर, फिर 19 का आएगा तो उसमें देखेंगे। ये देखिए 1.5 घंटे का ये हुआ था, 40 इसमें मार्क्स थे। और सबसे पहले लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस होते हैं जिसमें 3 क्वेश्चंस आपको दिए गए थे, कोई 2 क्वेश्चंस करने थे जिसमें उसमें भी आपको अथवा या चॉइस दी हुई थी, ठीक है। तो ये 12 नंबर का एक क्वेश्चन हुआ और 24 मार्क्स का ये आपका सेक्शन हो गया लॉन्ग क्वेश्चन आंसर टाइप का, जिसमें सबसे पहले आपके शैक्षिक मापन को परिभाषित करना है, मापन मूल्यांकन के बीच अंतर को संक्षेप में बताएं तथा मूल्यांकन किस प्रकार शिक्षक के लिए लाभदायक है। अब ये आपका जो असेसमेंट फॉर लर्निंग है, सबसे पहला ही जो यूनिट है उसमें ये दिया हुआ है मेजरमेंट वगैरह, ठीक है। तो ये एक बेसिक सा क्वेश्चन है, मतलब ये जो टॉपिक है वो कॉमन है कि आपको करना ही करना है, कुछ डिफरेंट नहीं है कि ऐसा होता है कि ज़्यादातर जो टॉपिक्स हैं उसमें कुछ हटके दे दिया हो, ऐसा नहीं है, ठीक है। अगला जो है आपका describe the concept of educational assessment, assessment भी आपका फर्स्ट या सेकंड यूनिट में ही है, ठीक है। सबमेटिव और फॉर्मेटिव एवेल्युएशन की बात कर रहे हैं, एग्जाम्पल्स के साथ में पूछा है, मतलब संकलनात्मक संकलनात्मक और रचनात्मक मूल्यांकन से आप क्या समझते हैं, उनके उदाहरण भी बताने हैं। इन दोनों में से कोई एक करना था। इसके बाद में नेक्स्ट आपका है ब्लूप्रिंट तथा पद विश्लेषण कर अपने विषय के एक उपलब्धि परीक्षण का निर्माण करें, या दूसरा discuss the role of ICT in examination, Bharat की परीक्षा प्रणाली में आईसीटी की भूमिका। तो दोनों में से आप आसानी से कर सकते हैं ना, आईसीटी वाला आराम से हो जाएगा। फिर थर्ड आपको दिया था कि आंकड़ों और उसके प्रकार से आप क्या समझते हैं, माध्य माध्य मध्यांक तथा बहुलक को परिभाषित कीजिए, ठीक। ये माध्य मध्यांक बहुलक ये एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो आपको करना ही करना है ना। ऐसी जो आपको बताया असेसमेंट और जो मेजरमेंट है वो आपको करना ही है, ठीक। अब देखिए नेक्स्ट इसमें अथवा में दिया हुआ है सामान्य प्रायिकता वक्र के अर्थ और गुणों के विस्तार से चर्चा कीजिए, तो आसानी से कर पाते अगर आपने तैयारी की हुई है तो। नेक्स्ट आपका शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है जिसमें 8 क्वेश्चंस चॉइस बहुत ज़्यादा दी हुई है, टू क्वेश्चन सिर्फ करने थे, फोर मार्क्स का एक क्वेश्चन था और इस प्रकार आपके एट मार्क्स का ये सेक्शन हो जाता है। तो प्रश्न हम देख लेते हैं ज़्यादातर किससे पूछे गए हैं। तो देखिए पियर्सन सहसंबंध के मुख्य गुण पूछे हैं, सामान्य प्रायिकता वक्र, ये लॉन्ग में भी था, अब शॉर्ट में भी आ गया, मतलब ये तो आपको टॉपिक कर लेना चाहिए। वस्तुनिष्ठता शब्द को परिभाषित करना है, ऑब्जेक्टिविटी। फिर इसके बाद सी जी पी ए को संक्षेप में बताएं, इसके बारे में पूछा है। प्रिंसिपल ऑफ असेसमेंट के बारे में पूछा है, रेटिंग स्केल के बारे में बताएं, फिर ग्रेडिंग प्रणाली के गुण के विषय में और मध्यमान को कब प्रयोग करते हैं, ठीक। इसके बाद वेरी शॉर्ट है तो इसमें टेन क्वेश्चन है जिसमें से कि फोर करने थे और एट मार्क्स का ये सेक्शन हो जाता है। सबसे पहले आपको आंकड़े के संकलन के विभिन्न नाम पूछे हैं, डाटा गैदरिंग टूल्स, ठीक है। फिर मनोवैज्ञानिक परीक्षण, साइकोलॉजिकल टेस्ट क्या होता है। इसके बाद अवलोकन की प्रक्रिया में उपयोग होने वाले पद, संख्यात्मक आंकड़ों की प्रकृति, क्वालिटेटिव डाटा के बारे में पूछा है। फिर आईसीटी फिर से आ गया है ना, मीन एंड मीडियन का फॉर्मूला पूछ लिया, स्टैंडर्ड डेविएशन, अब क्योंकि इसमें न्यूमेरिकल्स भी होते हैं तो इनके फॉर्मूलाज तो आपको आने चाहिए, ठीक। फिर स्टैंडर्ड डेविएशन से आप क्या समझते हैं, ग्राफ के कितने प्रकार होते हैं, हिस्टोग्राफ के, हिस्टोग्राम के लाभ और बहुलक के उपयोग, ओके। अब मीन मोड मीडियन करेंगे, उसमें ये सारी चीज़ें आई जाएंगी, फॉर्मूला आ जाएगा, यूज़ आ जाएगा, उसका डेफिनेशन आ जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं ट्वेंटी का, जिसमें दो घंटे का आपका पेपर था, फोर्टी मार्क्स का ये रहा था। सबसे पहले वाले में आपको थ्री क्वेश्चंस करने थे, थ्री क्वेश्चंस दिए थे जिसमें से टू करने थे, वैसा ही सेम पैटर्न जैसा कि आपके ट्वेंटी वन में था, ठीक है। बस टाइमिंग थोड़ी सी बढ़ गई, आधा घंटा। तो मापन और मूल्यांकन का अर्थ फिर से देखिए, मापन मूल्यांकन आया है तो ये आपको करना ही करना है, मेजरमेंट एंड इवेल्युएशन, और उसकी विशेषताएं पूछी हैं, दोनों के बीच में अंतर भी पूछा है। नेक्स्ट आपका आइटम एनालिसिस, पद विश्लेषण हिंदी में कहेंगे इसको, ठीक। इसका पेपर पिछली अभी ट्वेंटी वन में भी देखा, आइटम एनालिसिस पद विश्लेषण के बारे में पूछा था। फिर देखिए असेसमेंट एंड लर्निंग के बारे में पूछा है, assessment for and assessment of learning के बीच में अंतर पूछा गया है, ठीक है। तो ये भी आपका उसी में से है जिसमें समेटिव एंड फॉर्मेटिव असेसमेंट आएगा, उस, उसी यूनिट के अंदर ये वाले टॉपिक्स भी दिए हुए हैं। तो यूनिट आपकी फर्स्ट सेकंड स्टार्टिंग वाली इंपॉर्टेंट हो जाती है। इसके बाद आपको एक ये न्यूमेरिकल दे दिया है। अब देखिए न्यूमेरिकल या फिर ये क्वेश्चन में से एक करना था, थ्योरी कर लीजिए न्यूमेरिकल कर लीजिए, तो दोनों आपको तैयार करना है, थ्योरी भी तैयार करनी है न्यूमेरिकल भी तैयार करने हैं, क्योंकि मीन मोड मीडियन में से किसी ना किसी में से तो क्वेश्चन आता ही आता है, ठीक है। और स्पीयरमैन रैंक, ये चार क्वेश्चन हैं जो ज़्यादातर पूछे जाते हैं। तो स्पीयरमैन रैंक ऑर्डर यहाँ पूछा गया, इसके इससे संबंधित ये प्रश्न हो गया, ठीक है। नेक्स्ट आपका इसके साथ अथवा में दिया दिया गया है, माप, मापने के उपकरण के मानकीकरण की प्रक्रिया से प्रक्रिया में वस्तुनिष्ठता, विश्वसनीयता, वैधता और मानदंडों से आप क्या तात्पर्य है। ये भी जो क्वेश्चन है ये भी अच्छा है, ठीक है, और ये तैयार करने लायक है, करना कर लेना है आपने, ठीक है, अगर इम्पोर्टेंट की पूछें तो। नेक्स्ट आपका एट क्वेश्चन जिसमें से कि टू करने हैं, तो फॉर्मेटिव एंड समेटिव असेसमेंट आ गया, पिछली बार भी था, मतलब इक्कीस में। कंटिन्यूअस कॉम्प्रिहेंसिव इवेल्युएशन, सतत और व्यापक मूल्यांकन, जिसे शॉर्ट में सी सी ई कहते हैं आप।
और नेक्स्ट आपका सी बी सी एस के बारे में पूछा है, चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम। फिर सी जी पी के बारे में फिर से पूछ लिया, फिर ठीक है, डिफ्रेंशिएट बिटवीन कितना किसके बीच, quantitative and qualitative tools, meaning and types of data, characteristics of median, फिर आपको मीडियन पूछा गया एक छोटे से क्वेश्चन के द्वारा। नेक्स्ट आपके वेरी शॉर्ट है, जिसको आपको एक एक क्वेश्चन, एट क्वेश्चंस करने हैं, एक एक मार्क्स का है, ठीक। तो इसमें नंबर ऑफ क्वेश्चन थोड़े से बढ़ गए हैं ट्वेंटी वन के अकॉर्डिंग, ठीक है, उसकी तुलना में। अगर इसमें देखें तो सबसे पहले दिया गया है formula used for the calculation of standard deviation by assumed mean method from a classified data. देखिए स्टैंडर्ड डेविएशन डेविएशन पहले भी पूछा गया था। फिर formula of calculating quartile deviation. Next है name of the two statistical curves. फिर इसके बाद मोड आपको सॉल्व करना है ना, बहुलक ज्ञात करना है। कुछ इसमें फिल इन द ब्लैंक्स आ गए, ठीक, आप जानते हैं, एक पूछा गया फिल इन द ब्लैंक्स. नेक्स्ट आपके ओपन बुक परीक्षा के कोई दो, दो गुण बताने हैं। नेक्स्ट कोई भी दो प्रकार की वैधता। फिर formula of calculating fiftieth percentile. इसके बाद एक और फिल इन द ब्लैंक्स पूछा गया है, ठीक है। तो आप आपने ध्यान रखना है कि वेरी शॉर्ट में fill in the blanks, true false और ये short very short question answer है ना, वन वर्ड क्वेश्चन आंसर, इस तरीके से कुछ भी पूछ सकते हैं। अब देखेंगे 2019 का, यहाँ आप देखेंगे टोटल जो पेपर है 80 मार्क्स कैरी करता है। आप देखेंगे कि किस तरीके से ये डिवाइडेड है। सबसे पहले आप यहाँ देख रहे हैं 48 का पहला सेक्शन है, ठीक है, जबकि जो इससे पहले के पेपर को आपने देखा 20 और 21 में वहाँ 24 का था, ठीक है, 12 नंबर का एक क्वेश्चन था। तो यहाँ आपको तीनों क्वेश्चंस करने हैं, लेकिन चॉइस तीनों में दी गई है। सबसे पहले कंस्ट्रक्टिविस्ट पैराडिज्म के बारे में पूछा है, फिर assessment for and assessment of learning का फिर से डिफरेंस पूछ लिया गया है, ठीक है। फिर से आपको एक अचीवमेंट टेस्ट बनाना है और ये 21 में भी रिपीट हुआ था क्वेश्चन, ठीक है। नेक्स्ट आपका है स्टैंडर्डाइज्ड टेस्ट के बारे में पूछा गया है, जो कि ये भी आपका यूनिट सेकंड में ही आपको क्वेश्चन मिल जाएगा, ठीक है। इसके साथ में अथवा में दिया गया है केंद्रीय प्रवृत्ति के मापकों का उदाहरण सहित वर्णन। फिर थर्ड क्वेश्चन में आपको दो भागों में ये पहला पार्ट बांटा गया है, ए और बी, और इसके साथ अथवा में दिया गया है ये एनपीसी वक्र है, सामान्य प्रायिकता चक्र या वक्र, ठीक है। तो ये एनपीसी तो पहले भी आया हुआ था तो इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो थर्ड क्वेश्चन के पहले पार्ट में आप देख रहे हैं सबसे पहले पूछा गया उन परिस्थितियों को इंगित कर रहे हैं जहां मानक विचलन सर्वोच्च संस्तुत है, और शतांशीय मान से आप क्या समझते हैं, निम्नलिखित आवृत्ति विवरण से पी थर्टी तथा पी सेवेंटी की गणना कीजिए। अब अगर ये दो नहीं करना चाहते हैं तो दूसरा वाला मुझे ज़्यादा अच्छा लगा कि एनपीसी के बारे में बता सकते हैं, इसकी विशेषताएं और उपयोगों का वर्णन कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आपका लघु उत्तरीय प्रश्न है जिसमें कि आठ क्वेश्चन हैं, कोई चार करने हैं और चार ये चार मार्क्स के हैं, तो सिक्सटीन नंबर का ये सेक्शन हो जाता है, ठीक है।
जबकि आपने 20 और 21 में देखा होगा ये सेक्शन आठ मार्क्स का था, ठीक है। तो सबसे पहले चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम के बारे में पूछा है, तो ये पहले भी पूछा गया था, है ना, मतलब पहले अभी जो क्वेश्चन हमने देखे ट्वेंटी का। उसके बाद में एक विद्यार्थी की प्रगति एवं रूपरेखा से आप क्या समझते हैं। नेक्स्ट आपका गुणात्मक एवं मात्रात्मक आकलन फिर से देखिए रिपीट हुआ है। इसके बाद आपकी वैलिडिटी टेस्ट के बारे में, विश्वसनीयता और वैधता के बीच अंतर। अब देखिए ये वाले आपको करने हैं, ये भी आपका सेकंड यूनिट में ही है चारों चीज़ें, परीक्षण की वैधता, विश्वसनीयता, वस्तु वस्तुनिष्ठता और मानक, ठीक है, जिनमें से क्वेश्चन आता ही आता है। नेक्स्ट आपका है what do understand by data, data से आप क्या समझते हैं, write its type with example. Next आपका है आ, मानक संदर्भित एवं कसौटी संदर्भित परीक्षण के बीच में अंतर स्पष्ट कीजिए। चलो अगर ये नहीं भी करेंगे तो चॉइस में तो इतना मिल जाएगा कि आप कर सकते हैं, ठीक है। फिर mean deviation and standard deviation, ये तो पूछा गया था तो ये भी कर लीजिएगा। इसके बाद मूल्यांकन में प्रतिपुष्टि की भूमिका बताइए, रोल ऑफ फीडबैक, फीडबैक से इसकी क्या भूमिका है। और इतनी आपने समझा हुआ है इवैल्यूएशन को, अगर ये एक बार पढ़ लेंगे तो समझ में आ जाएगा, आसानी से लिख पाएंगे। नेक्स्ट आपके अति लघु हैं जिसमें नाइन क्वेश्चन दिए गए हैं, कोई एट करने हैं, और ये भी आपका सिक्सटीन मार्क्स का सेक्शन है, जबकि जो बीस और इक्कीस में देखा आपने तो ये आपका एट मार्क्स का था, जिससे आपके फोर्टी मार्क्स कंप्लीट हो रहे थे, ठीक। तो देखेंगे हम मापन और मूल्यांकन में फिर से अंतर पूछा गया, खुली किताब परीक्षा पूछ ली गई है, वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के क्या दोष हैं, आंकड़ों के आरेखीय निरूपण के तीन प्रकारों के नाम, एक प्रमाणीकृत परीक्षण में नक्शे का क्या महत्व है, ब्लूप्रिंट का क्या महत्व है, सामान्य प्रायिकता वक्र एनपीसी, देखिए फिर से पूछ लिया एनपीसी में से क्वेश्चन। फिर स्पीयर्समैन रैंक, ये क्वेश्चन आया था तो इस यहाँ सूत्र पूछ लिया सिर्फ सिर्फ, ठीक है। फिर है शिक्षा में सांख्यिकी का क्या महत्व है, और अब ये जो सांख्यिकी वाला टॉपिक है ये तो कम ही आया है, है ना, इतना ज़्यादा नहीं आया है। What are merits of a teacher made test, शिक्षक निर्मित परीक्षण के क्या गुण हैं। नेक्स्ट आपका है 2018 का पेपर, तो आप देखेंगे ये 18 का पेपर तो बहुत ही अच्छा है। कैसे 19 और 18 में आपको सेम ही क्वेश्चंस मिलेंगे, ऐसा लग रहा है कि सेम पेपर ऐसे उठा के रख दिया है, ठीक है, एकदम सेम। कंस्ट्रक्टिविस्ट पैराडिज्म, ठीक है, जबकि जो सीक्वेंस है वो भी ऐसा का ऐसा ही है। देखिए अचीवमेंट टेस्ट के बारे में, स्टैंडर्डाइज टेस्ट, उसके बाद में सेंट्रल टेंडेंसी कैलकुलेट करने के लिए पूछा गया था, ठीक है, क्वेश्चन भी उसी तरीके से पूछा गया है। थर्ड आपने देखा था ना अभी, थर्ड क्वेश्चन में दो सेक्शन थे, दो ही सेक्शन है। एनपीसी आपका इसके अथवा में था, एनपीसी दिया गया है, ठीक है, और शॉर्ट क्वेश्चन आंसर क्वेश्चन और वेरी शॉर्ट, सब कुछ ऐसे ही है, शायद ही कोई बीच में इसमें चेंज हो, वरना लगता है कि पूरा ही ऐसा रख दिया।
ठीक है? और आपने देख लिए हैं टॉपिक्स कौन कौन से मेन है। यूनिट ऑफ़ वन में से काफ़ी ज़्यादा है, उसके बाद फिर आईसीटी के बारे में आपने पढ़ना है और मीन मीडियन मोड के बारे में पढ़ना है, ठीक है? डेविएशन वाले क्वेश्चंस आपने देखे, ठीक? तो समझ गए होंगे, उसी तरीके से आपको प्रिपेयर कर लेना। कोई भी क्वेरी है तो पूछ लीजिएगा और पीडीएफ इसका भी आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा, देख लेंगे अगर एक बार और देखना है तो, ठीक है? क्वेश्चन पेपर को समझना है। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thanks for watching.